Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं रूपाली वर्मा। magnet brains आपके लिए हमेशा 100% फ्री एजुकेशन लेकर आता है। अब ये जो फ्री एजुकेशन हम बोल रहे हैं 100%, तो ये हम 100% ही आपको फ्री दे रहे हैं। मतलब इसमें हम 0.1% भी आपके लिए पेड नहीं बोल रहे हैं कि आपको कुछ खर्च करना है। ऐसा नहीं है कि हम आपको 100% बोल रहे हैं तो हम आपको दो वीडियो दिखा देंगे, भाई हाँ ये आप दो देख लो, उसके बाद जब तीसरा देखना है तो आपको कुछ पेमेंट करना पड़ेगा, ऐसा भी नहीं है। यहाँ पर आपको आना है, आप जिस भी क्लास में हैं, कोई भी सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हैं आइए, जितने वीडियो देखना चाहते हैं उतने वीडियो देखिए। आप एक ही वीडियो को कई बार देखना चाहते हैं तो भी देखिए, आपको कोई पेमेंट नहीं करना। मतलब आपको यहाँ पर सिर्फ अपना थोड़ा सा समय लेकर आना है, एकाग्रता लेकर आनी है, ताकि आप उस वीडियो को ध्यान से देख सकें और आपके जो भी डाउट्स हैं वो आप क्लियर कर सको। अब यहाँ पर जो हम आपको फ्री बोल रहे हैं, ये फ्री वीडियोस आपको मिलेंगे कहाँ पर? ये फ्री वीडियोस आपको मिलेंगे यूट्यूब पे, हमारी वेबसाइट magnet brains डॉट कॉम पे और हमारे ऐप जिसे आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हैं। तो ये तीनों जगह में आप कहीं पर भी जाओगे आपको फ्री वीडियो ही मिलेगा, इसके लिए आपको कोई पेमेंट नहीं करना। अब ये तो हमने कर लिया। अब हम आते हैं क्या चीज़ कि भाई इसमें हम किस किस पे जाएं, तीनों में से हम किस पर जाएं जिसमें हम ज़्यादा अच्छे से पढ़ सकते हैं। तो देखिए तीनों जगह वीडियो मिल रहे हैं, आप आराम से पढ़ सकते हो। लेकिन जब आप हमारे ऐप पे आते हैं या आप हमारी वेबसाइट पर आते हैं तो यहाँ पर आपको सिस्टमेटिक ढंग से हर एक चीज़ अरेंज मिलेगी। वो आपकी class wise, subject wise, book wise, chapter wise, pattern wise, topic wise सब कुछ अरेंज है। एक के बाद एक चीज़, जैसे हम बुक्स में पढ़ते हैं, हमने बुक उठाई किसी भी सब्जेक्ट की, हमने चैप्टर देखा, चैप्टर में सारे टॉपिक्स लाइन से पढ़े, फिर हमने क्वेश्चन आंसर्स देखा, तो ये सारी चीज़ें जैसे बुक में लाइन से रहती हैं वैसे आपको यहाँ पर विद सोल्यूशन हर एक चीज़ सिस्टमेटिक ढंग से अरेंज मिल रही है। अब इसको आप कैसे समझो, मैं आपको समझाती हूँ। जैसे कि आप हमारी वेबसाइट पर आए या हमारे ऐप पे आए तो वहाँ पर आपको CBSE English medium, Hindi medium, CUET, NTSC, बहुत सारी चीज़ें आपको नीचे दिखाई देंगी। बिहार बोर्ड है, आपका यूपी बोर्ड है, सब कुछ दिखा। तो आप जो भी पढ़ना चाहते हो उसको आपको क्लिक करना है। मान लीजिए आप इंग्लिश मीडियम पे हैं, सीबीएसई इंग्लिश मीडियम से आप पढ़ते हो, तो आपने इंग्लिश मीडियम क्लिक किया। क्लिक करते ही जितनी भी क्लासेस आ रही हैं, अब ये किंडरगार्टन से लेकर क्लास ट्वेल्व तक की सारी क्लासेस उसके अंदर हैं, तो जो भी क्लास है आप उसे सेलेक्ट करो। सेलेक्ट करते ही आपके सामने क्लास सेलेक्ट कर लिया, आपके सारे सब्जेक्ट्स और बुक्स सामने आ गई। भाई एक सब्जेक्ट में कई बार कई कई बुक्स पढ़ती हैं, जैसे हमारी हिंदी में ही दो बुक चलती हैं, आपकी एसएसटी में भी आपकी तीन चलती हैं, मतलब तीन होती हैं, हिस्ट्री, सिविक्स, ज्योग्राफी। तो अब आपको ये सारी चीज़ें, इकोनॉमिक्स भी रहती है, तो सारी चीज़ें उसके अंदर रहती हैं, तो इसलिए वहाँ पर अलग-अलग बुक्स भी हैं आपकी।
तो अब आपको उसको जैसे ही आप सेलेक्ट करोगे, सेलेक्ट किया आपने और तुरंत ही बुक्स में जैसे चैप्टर दिए हुए हैं सारे चैप्टर्स आपके सामने आ जाएंगे। अब कोई भी चैप्टर आपको पढ़ना है उसे क्लिक करो, क्लिक करते ही आपके सामने सारे जितने भी टॉपिक्स हैं और जितने पैटर्न हैं सब आएंगे। अब टॉपिक का मतलब समझिए, अब एक चैप्टर में कई टॉपिक्स होते हैं जिन्हें अलग-अलग एक्सप्लेन करके अलग-अलग वीडियो बनाए गए हैं। अब उसमें आप जो भी टॉपिक पढ़ना चाहते हैं, जिसमें भी डाउट है उस टॉपिक को उसमें लिखा होगा, आप उसे क्लिक करो, उसका वीडियो देखो, उसे कनेक्टिंग दूसरा वीडियो है, तुरंत आप नीचे देख सकते हो, नेक्स्ट वीडियो कर सकते हो। ईजिली आपको मतलब कोई भी परेशानी नहीं होनी एक वीडियो के बाद नेक्स्ट वीडियो देखने में। <coughs> सॉरी, अब ये तो हमने देख लिया। अब इसके बाद हम पैटर्न को समझते हैं। जैसे सबसे पहले जब हम कोई चैप्टर उठाते हैं तो हम क्या करते हैं, हम पहले उस चैप्टर को पूरा अच्छी तरीके से समझते हैं, तो वो हमारा हो जाता है एक्सप्लेनेशन, यानी कि डिटेल एक्सप्लेनेशन। तो उसके वीडियो तो हमने आपको बता दिए कि टॉपिक वाइज सब बने हुए हैं, आप उसको देख लो, ये हमने देख लिया। फिर उसके बाद जो हमने चैप्टर पढ़ा है उसके एंड में कुछ क्वेश्चंस और एक्सरसाइज रहती हैं। तो अब हमारा नेक्स्ट वीडियो रहता है वो है ncert सोल्यूशन का। उस ncert सोल्यूशन में आपकी बुक का जितने भी चैप्टर के बाद दिया गया है वो सारी चीज़ें विद सोल्यूशन उस वीडियो में आपके लिए अवेलेबल है। फिर उसके बाद हम आते हैं, हमसे दो पैटर्न में क्वेश्चन हमारे एग्जाम्स में पूछे जाते हैं, वो है आपका ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव। तो इसके भी हमने अलग-अलग वीडियो बना दिए। एक वीडियो हमने पूरे चैप्टर का बना दिया मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन का, जिसमें इस चैप्टर के सारे मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस रहेंगे, उन्हें देखिए, ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस तैयार कर लीजिए। फिर उसके बाद हम आते हैं नेक्स्ट चैप्टर सब्जेक्टिव के लिए, वो हमने तैयार किया आपका मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, उसमें आपके सब्जेक्टिव यानी वर्णनात्मक प्रश्न पूरी तरीके से दिए गए हैं डिटेल एक्सप्लेनेशन के साथ में। तो यहाँ पर आपके जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसमें प्रीवियस ईयर यानी कि आपके जो पिछले सालों में पूछे गए जो क्वेश्चंस हैं वो भी मौजूद हैं और कुछ नए क्वेश्चंस हैं जिनको देखकर आप अपना पूरा चैप्टर तैयार कर सकते हो, आंसर्स को फ्रेम करना सीख सकते हैं, सभी कुछ हो गया। अब आते हैं, जब ये सब कुछ पढ़ लिया तो हमारे एग्जाम पढ़ते हैं तो उस दौरान हमें रिवीजन की ज़रूरत पड़ती है। तो एक वीडियो हमने बनाया है कंप्लीट चैप्टर रिवीजन, जो आपको हेल्प कर रहा है पूरे चैप्टर को दोबारा रिवाइज करने में और कुछ क्वेश्चंस में। तो ये सारी चीज़ें आपका पूरा पूरा रिवीजन हो जाएगा, कुछ क्वेश्चंस पढ़ लेंगे तो ये तो पूरा रिवीजन हो गया, सब कुछ हो गया। अब बारी आती है एग्जाम्स के टाइम की, तो उस दौरान हम आपके कुछ टिप्स एंड ट्रिक्स वीडियो लेकर आते हैं, कुछ क्विक रिवीजन वीडियोस लेकर आते हैं और उसके बाद रिवीजन करने के बाद हम अपना जो है सॉल्व करना शुरू करते हैं सैम्पल पेपर। हर सब्जेक्ट का अलग-अलग सैम्पल पेपर आता है, उसी पैटर्न से आएगा जैसे सीबीएसई में आपसे क्वेश्चन पूछे जाने हैं, तो उसी पैटर्न से आपके सैम्पल पेपर यहाँ हम सॉल्व करा देते हैं। तो इस तरीके से आपका क्या हुआ, रिवीजन भी हो गया, पेपर के पैटर्न की प्रैक्टिस भी हो गई, सब कुछ हो जाता है।
अब इसके अलावा प्रीवियस ईयर कुछ क्वेश्चंस पूछे जाते हैं बोर्ड एग्जाम, जैसे बोर्ड जो क्लासेस हैं उनमें प्रीवियस ईयर में बहुत सारे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, तो उसके लिए भी हम प्रीवियस ईयर यानी कि पी वाई क्यूज क्वेश्चंस का एक वीडियो लेकर आते हैं जिसमें पिछले दस सालों के आपके क्वेश्चन सॉल्व रहते हैं। तो इस तरीके से हम पूरे साल आपके साथ रहते हैं, अच्छे से आपकी पढ़ाई कराते हैं, अच्छे से एग्जाम की तैयारी कराते हैं, सभी कुछ कराते हैं। तो यहाँ पर जब आपको ये सारी चीज़ें हंड्रेड परसेंट फ्री मिल रही हैं तो इनका फ़ायदा उठाइए, अच्छे से पढ़ाई करिए, अच्छे अच्छे मार्क्स लेकर आइए। तो आते हैं अब आज की वीडियो पे। इतनी सारी चीज़ें मैंने आपको बताई ना, तो ये सभी आपके फ़ायदे के लिए, बहुत आराम से इन सारे फ़ायदों को आप उठाइए, और क्योंकि पढ़ाई बहुत ज़रूरी है, अच्छे से पढ़ाई करनी है ना। तो आज का वीडियो है हमारा class 10th hindi course a की हमारी बुक है क्षितिज भाग दो। इसके काव्य खंड का पहला अध्याय है सूरदास के पद। तो यहाँ पर चार पद जो है उपस्थित थे, हमने उनको पढ़ा हुआ है। तो आपको पता है कि आपके जो class 10 थे उसमें दो कोर्स चलते हैं, Course A और बी। Course A में हमारे पास जो है दो बुक हिंदी की रहती हैं, क्षितिज भाग दो और कृतिका भाग दो। उसी तरीके से कोर्स बी में हमारे पास दो बुक होती है, स्पर्श भाग दो और संचयन भाग दो। तो आपका जो भी कोर्स है उसके अकॉर्डिंग आप यहाँ पर पढ़ोगे। तो क्षितिज बुक भी हमारी दो खंडों में विभक्त है, काव्य खंड और गद्य खंड। तो सबसे पहला चैप्टर जो शुरू होता है वो है काव्य खंड से, और काव्य खंड में पहला जो हमारा अध्याय है वो है सूरदास जी के पद। इसके आज हम मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लेकर आए हैं, यानी कि इस चैप्टर पे जो पद थे जिसमें यहाँ पर गोपियों की मनोदशा का जहाँ वर्णन हो रहा है भ्रमर गीत के द्वारा, वो हमने पूरा पढ़ा। उद्धव संदेश लेकर आते हैं, गोपियाँ व्यथित हैं, वो सभी कुछ हमने यहाँ पढ़ा था इस पार्ट को डिटेल एक्सप्लेनेशन में, यानी कि हमने एक एक लाइन की व्याख्या करी है, पूरे अर्थ को समझा है और उसके बाद पूरी उसकी व्याख्या भी समझी है। फिर उसके बाद हमने क्या किया, फिर उसके बाद हमने जो है पूरे ncert सोल्यूशन यानी सारे क्वेश्चन आंसर्स किए, हमने मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस किए और उसके बाद हमने वन शॉट रिवीजन भी किया, सभी कुछ कर लिया। अब जो हम करने जा रहे हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, यानी कि इस यहाँ पर हम जो है वर्णात्मक प्रश्न देखेंगे। वस्तुनिष्ठ प्रश्न तो हम देख चुके, अब हम वर्णात्मक प्रश्न देख रहे हैं जहां पर हमें इन क्वेश्चंस के आंसर डिटेल में देने होते हैं। अब देखिए, जो हमारी क्षितिज बुक से जितने भी प्रश्न पूछे जाते हैं इनकी मैक्सिमम वर्ड लिमिट आंसर की रहती है 25 टू 30 वर्ड, इसलिए जो भी आंसर आप लिखोगे बहुत ज़्यादा लंबा नहीं लिखना है, हम्म? तो उसको ध्यान में रखते हुए पूरा आंसर हम लिखेंगे। और इसमें कुछ प्रीवियस ईयर पूछे गए क्वेश्चंस भी हैं हमारे और कुछ न्यू क्वेश्चंस हैं। तो चलिए करना शुरू करते हैं। सबसे पहला जो हमारा जो प्रश्न आ रहा है वो क्या है, गुर चाटी ज्यों पागी कहकर गोपियां अपनी और कृष्ण की किस दशा का बोध करा रही हैं। गुर चाटी ज्यों पागी, तो इसका तात्पर्य क्या है, जिस प्रकार चींटियों को गुड़ से मोह होता है और वही मीठा है तो जाती हैं, वो जाती हैं उसी के प्रेम में, यानी कि उसकी लालसा में उसको चाटती रहती हैं, उसी में चिपक कर अपना जान दे देती हैं। तो उसी प्रकार गोपियां क्या कह रही हैं, हम भी श्री कृष्ण के प्यार में इतना डूबे हुए हैं कि हम उससे अब अलग नहीं हो सकते, हमारी जान भी अब उसी में जाएगी। तो इन्होंने चींटी के माध्यम से गोपियों और कृष्ण की भक्ति या प्रेम के माध्यम से गुड़ की तुलना करी है। प्रस्तुत पंक्तियों में गोपियों ने अपनी दशा को चींटियों की भांति बताया है। जिस प्रकार चींटियां गुड़ से चिपकी रहती हैं और वहीं अपने प्राण तक दे देती हैं, उसी प्रकार गोपियां भी श्री कृष्ण के प्रेम में डूबी रहती हैं और वे उन्हें अपने प्रिय कृष्ण के लिए अपना सर्वस्व निछावर करने की मानसिक स्थिति में हैं। तो मतलब वो क्या कह रही हैं कि जैसे गुड़ से चींटियां चिपक के अपने प्राण दे देती हैं, उसी तरह हम भी श्री कृष्ण के प्रेम में पड़कर अब हमारी स्थिति ऐसी हो गई है कि अब हमारा प्राण भी उसी में जाएगा। क्योंकि उद्धव जो हैं वो योग का संदेश लेकर आए हैं, वो कह रहे हैं कि प्रेम को त्याग को और योग करो। तो वही चीज़ वो यहाँ समझा रही कि हमारी स्थिति अब उनसे दूर होने की है ही नहीं, अब हमारी प्राण भी उनके प्रेम में ही जाएंगे। प्रश्न संख्या दो है, प्रीति नदी में पाँव न बोरियो पंक्ति का आशय स्पष्ट कीजिए। अब क्या है, यहाँ प्रीति नदी जो है वो श्री कृष्ण की भक्ति या प्रेम जिसे आप बोल सकते हैं। तो वहां पर प्रीति नदी में पाँव न डरो, ये उद्धव के लिए बोल रहे हैं कि हम जो हैं श्री कृष्ण के जब पास थे, गोपियां क्या बोल रही हैं, जब हम पास थे तो हम श्री कृष्ण के प्रेम में पूरी तरह डूब गए, लेकिन अब उद्धव आपके पास वो प्रेम रूपी नदी थी, अर्थात श्री कृष्ण थे, उनका प्रेम था, आपने उसमें डूबने की बात तो दूर, आपने उसमें पैर तक नहीं डाले, अर्थात आप उनके प्रेम में तो पड़े ही नहीं, तो माने कि उनके प्रेम से आप बिल्कुल अछूते हैं। तो देखिए क्या है, प्रस्तुत काव्य पंक्ति का आश्रय कि उद्धव तो श्री कृष्ण रूपी प्रेम की नदी के पास ही रहते हैं, मतलब श्री कृष्ण जस्ट उनके पास है, अभी तो गोपियों से वो दूर है ना श्री कृष्ण, लेकिन उद्धव के पास है, फिर भी उन्होंने उस प्रेम की नदी में अपना पैर कभी भी नहीं डुबोया, अर्थात श्री कृष्ण के पास उनके सानिध्य में रहते हुए भी उद्धव उनके प्रेम से प्रभावित नहीं हुए। मतलब इतना पास होते में हमारे पास थे तो हम तो पूरी तरीके से उनमें डूब गए, लेकिन अब तो श्री कृष्ण आपके पास हैं और आप तो उनके प्रेम में बिल्कुल भी डूबने की बात तो दूर, उनका असर प्रेम का, उनके सानिध्य का असर भी आपके ऊपर नहीं हुआ है। प्रश्न संख्या तीन है, गोपियां उद्धव की बातें सुनकर निराश क्यों हो गईं? अब क्या है, उद्धव जो आए तो उन्हें लगा कि भाई जो श्री कृष्ण, उनको तो श्री कृष्ण के आने की बहुत आस थी, लेकिन श्री कृष्ण नहीं आए, तो उनको लगा कि उद्धव शायद प्रेम का संदेश लेकर आएंगे, लेकिन वो आए योग का संदेश कि आप प्रेम छोड़ दो, योग करो। तो वो मतलब श्री कृष्ण के आने के आस में थी, उनके प्रेम की आस में थी, लेकिन उन्हें मिला क्या? योग संदेश। इसीलिए वो निराश हो गई। तो देखिए क्या है, गोपियां उद्धव की बातें सुनकर निराश इसलिए हो गई क्योंकि उद्धव को देखकर उन्हें लगा था कि श्री कृष्ण के आने का समाचार लेकर आएंगे, श्री श्री कृष्ण का लाएंगे, उनके प्रेम का लाएंगे, ये चीज उन्होंने सोची थी। लेकिन उद्धव तो उनके लिए श्री कृष्ण द्वारा भिजवाया गया योग संदेश लेकर आए। वह योग का संदेश गोपियों को एक ऐसी बीमारी के समान लगा जिसे गोपियों ने ना पहले कभी देखा था और ना ही सुना था, क्योंकि तो वो श्री कृष्ण के प्यार में डूबी थी, है ना, वो तो प्यार में थी। तो योग हो या साधना हो उससे उनको कोई मतलब ही नहीं था, तो उन्होंने उस चीज के बारे में ना कभी देखा ना कभी सुना। तो वही चीज करें, उनको निराश ये हुई क्योंकि उनको लगा कि शायद उद्धव उनके आने का संदेश लाए हैं, उनके प्यार का संदेश लाए हैं, लेकिन उसके बदले में वो क्या लेकर आए? योग का संदेश। योग का संदेश का अर्थात यहाँ मतलब ये हुआ कि आप उनके प्यार को भूल जाइए, उनके आने की आस को भूल जाइए, अब अपना जो ध्यान है वो योग साधना में लगाइए। तो योग साधना से क्या होगा कि आप श्री कृष्ण के प्यार से विरक्त हो जाएंगी। तो ये योग साधना का तात्पर्य हुआ। हम्म? प्रश्न संख्या चार है, मन की मन ही मांझ रही का भाव स्पष्ट करते हुए इसमें निहित अलंकार को स्पष्ट कीजिए। अब मन की मन ही मांझ रही, तो अब यहाँ पर माँ माँ वर्ण की आवृत्ति के कारण यहाँ पर अनुप्रास अलंकार है। अब इस इसका आश्रय क्या है, अर्थात गोपियां सोचती थी कि जब कृष्ण वापस वृंदावन आएंगे तब वे उन्हें वियोग उन्हें विरह वियोग में झेले अपने सारे कष्टों की बातें और अपनी चरम संवेदनाएं सुनाएंगी। अर्थात जब से श्री कृष्ण गए, भाई वो मत क्या कहते हैं, वृंदावन छोड़कर चले गए थे मथुरा, वहां पे कंस का मर्दन किया उन्होंने और फिर उसके बाद वो वहीं का राजपाट उन्होंने संभाल लिया था। तो भाई गए तो ये थे कि भाई हम आ घूम फिर के होके आ जाएंगे, लेकिन वहाँ की सिचुएशन ये कि उन्हें कंस को अवध करके और वहाँ पर उसका जो है राजपाट संभालना पड़ा, तो वो वहीं के होके रह गए। तो वो ये सोच रहे थे भाई श्री कृष्ण जब आएंगे तो जितने दिन हमसे दूर रहे तो हमें जितनी तकलीफ हुई वो सारी तकलीफें हम श्री कृष्ण को बताएंगे। लेकिन उद्धव द्वारा निर्गुण भक्ति एवं ज्ञान का संदेश लेकर आने पर उनकी मन की बातें मन में ही रह गईं। अब श्री कृष्ण तो आए नहीं, ना उनका प्रेम संदेश आया। तो अब वो जो ये सोच रही थी कि हम अपनी सारी परेशानियां तकलीफें हम श्री कृष्ण को बताएंगे, अब उद्धव के आने के कारण वो क्या है, उनके मन की बातें मन में ही रह गई। अब वो अपने आप प्रेम और ये सारी चीजें उद्धव को तो बता नहीं सकती थी, क्योंकि भाई प्रेम तो हम प्रेमी को ही बता सकते हैं, तो वो तो आए नहीं, तो उद्धव को कैसे बताएं। तो वही चीज उन्होंने मन की मन मात्र, यानी कि अपने मन की बात उन्होंने मन में ही रख ली। प्रस्तुत काव्य पंक्ति में अनुप्रास अलंकार उपस्थित है क्योंकि यहाँ मां वर्ण की पुनरावृत्ति हुई है। तो आप यहाँ पर देख रहे हो मन, मन का मन और मांझ, तो यहाँ पर मां वर्ण की आवृत्ति कई बार होने के कारण यहाँ पे अनुप्रास अलंकार है।
प्रश्न संख्या पांच है, गोपियां विरह की आग में क्यों जल रही हैं? अब क्या है, विरह की आग में क्यों जले? तो श्री कृष्ण उनसे दूर गए, इतने दिन से दूर थे, लेकिन तब भी उनको श्री कृष्ण के आने की आस थी। लेकिन उद्धव द्वारा योग का संदेश लाना जिसे श्री कृष्ण ने भेजा था, तो उनके विरह अग्नि में घी का काम किया उस संदेश ने, यानी कि उनकी अग्नि जो विरह की थी वो और ज़्यादा भड़क हो गई, यानी कि उनकी तकलीफें और बढ़ गई। तो जो एक आस थी वो टूटी श्री कृष्ण के आने की, उनके प्रेम के आने की जो आस थी वो टूटी, इसलिए उनकी तकलीफ और बढ़ गई, यानी कि उनका विरह और ज़्यादा बढ़ गया। श्री कृष्ण के भेजे गए ब्रह्म और योग के संदेश को सुनकर गोपियां विरह की आग में जल रही हैं। वे जिधर से भी श्री कृष्ण के विरह से उत्पन्न ज्वाला से बचने हेतु अपनी रक्षा करने के लिए पुकारती हैं, वहीं से योग की धारा बहती चली आती है। अर्थात अब यहाँ पर इसका तात्पर्य यह है कि वो उससे बचने के लिए जो गुहार लगा रही हैं श्री कृष्ण से कि आ जाओ तुम, लेकिन वहां से तो योग की धारा बह रही है, अर्थात वहां से तो श्री कृष्ण योग का संदेश भेज रहे हैं। उन्हें अपने प्रेम के बदले प्रेम मिल ही नहीं रहा, उन्हें अपने विरह का निवारण नहीं मिल रहा, बल्कि उसकी जगह मिल क्या रहा है, योग मिल रहा है, जो उनको और ज्यादा तड़पा रहा है। प्रश्न संख्या छह है, यहाँ क्या दिया गया है, गोपियों द्वारा श्री कृष्ण को हारिल की लकड़ी बताने में क्या आशय निहित है? और उसी जैसा दूसरा प्रश्न प्रश्न है, हारिल की लकड़ी किसे और क्यों कहा गया है? अब यहाँ पर क्या, इसको पहले बेसिक आप समझ लो, इसका क्या होता है, एक पक्षी होता है, ठीक है, जिसको हारिल बोला जाता है। वो एक पक्षी पूरी उम्र एक लकड़ी को अपने पास रखता है, वो लकड़ी को अपने जीवन का सहारा मानता है। तो यहाँ पर गोपियों की स्थिति क्या है, उस पक्षी के तरीके से है, यानी कि उस हारिल पक्षी के समान है। और उस लकड़ी को क्या बताया गया, हारिल की लकड़ी बोला गया है, क्योंकि वो हारिल पक्षी के पास रहती है इसलिए उसको हारिल की लकड़ी बोलते हैं। वो है श्री कृष्ण, श्री कृष्ण का प्रेम, श्री कृष्ण। तो अब यहाँ पर जो हारिल की लकड़ी बोला गया है वो है श्री कृष्ण। क्यों? क्योंकि गोपियों के जीने का सिर्फ एकमात्र सहारा श्री कृष्ण है, इसलिए जो है उनको हारिल की लकड़ी बोला गया है। तो समझ में आया बेसिक। अब इसको देखिए क्या लिखेंगे, उद्धव द्वारा योग का संदेश दिए जाने पर गोपियों ने श्री कृष्ण को हारिल की लकड़ी के समान कहा। इसका आशय यह है कि जिस प्रकार हारिल पक्षी अपने पैरों में लकड़ी को दबाए रहता है, उसे छोड़ता नहीं, उसी प्रकार गोपियों ने भी मन, कर्म और वाणी से श्री कृष्ण को अपने हृदय में बसा लिया है। गोपियों का मन श्री कृष्ण में ही स्थिर हो गया है। तो उनका मन किस में स्थिर है? सिर्फ श्री कृष्ण में स्थिर है, क्योंकि वो अब श्री कृष्ण को ही अपने जीने का एकमात्र सहारा बता मान रही हैं और इसीलिए उस हारिल पक्षी को की लकड़ी जैसे वो पकड़े रहता है, उस उन्हें उन्होंने श्री कृष्ण को पकड़ा हुआ है।
प्रश्न संख्या सात है, हारिल पक्षी की क्या विशेषता है? अब उसकी विशेषता आपको बतानी है कि वो किस तरीके से एक पंजे में लकड़ी को पकड़े रहता है। हारिल पक्षी की एक अद्वितीय विशेषता यह है कि वह सदा अपने पंजों में लकड़ी का एक टुकड़ा कसकर पकड़े रहता है और लकड़ी के उस टुकड़े को वह सोते, जागते, उठते, बैठते कभी नहीं छोड़ता। हर समय उसे मजबूती से पकड़े रहता है और उसे अपने जीवन का यानी जीने का एकमात्र सहारा मानता है। तो ये हारिल पक्षी की एक विशेषता होती है, क्योंकि वो उस एक लकड़ी से ही वो समझता है कि वो उसके जीवन का एकमात्र सहारा है, तो हमेशा उसको पकड़े रहता है। प्रश्न संख्या आठ है, जागत सोवत स्वप्न दिवस निसि कान्हा कान्हा जकरी। इस पंक्ति द्वारा गोपियों ने किस मना स्थिति का वर्णन किया है? जागत यानी जागते हुए, सोवत अर्थात सोते हुए, स्वप्न यानी कि जब हम सोते हुए स्वप्न को देखते हैं तब, दिवस यानी कि दिन में, निशि यानी कि रात में, कान्हा कान्हा जकरी अर्थात हम हर समय जो है कान्हा कान्हा ही जगते रह, बोलते रहते हैं। सोते में, जागते में, सपने में, दिन में, रात में, हर समय हम कान्हा कान्हा पुकारते रहते हैं। तो यहाँ पर किस मना स्थिति की जो कामना वो बताई गई है, वो मना स्थिति है कि हम सिर्फ श्री कृष्ण के प्रेम में डूबे हुए हैं, क्योंकि हमारे लिए श्री कृष्ण के अलावा कोई और नहीं है। प्रस्तुत पंक्ति के अनुसार गोपियां जागते सोते दिन रात प्रत्येक क्षण श्री कृष्ण के राम को रटती रहती हैं। वे उनके दिल व दिमाग से एक पल के लिए भी दूर नहीं हो पाती। उनकी मना स्थिति किसी भी प्रकार के अन्य तर्कों को सुनने व समझने की नहीं है। उनकी मन, मानसिक स्थिति अपने प्रियतम की याद में स्वयं के अस्तित्व को मिटा देने वाली प्रेयसी की तरह है। तो मतलब हम अगर हर वक्त किसी का नाम जप रहे हैं तो जाहिर सी बात है हम उसके प्रेम में पूरी तरीके से डूबे हुए हैं, हम उससे निकलने की तो सोच ही नहीं सकते। ठीक है, हम उसकी सोच नहीं सकते। अब मतलब हमारे प्राण भी अब उसके साथ ही जाएंगे, हम मतलब हम अपना प्राण भी उन्हीं में त्याग देंगे। तो इनकी मना स्थिति क्या है कि वो अब श्री कृष्ण के बगैर नहीं रह सकती, अब वो उनकी पूरा जीवन उनका सिर्फ श्री कृष्ण में ही निहित है। प्रश्न संख्या नौ है, गोपियां योग की व्याख्या किस प्रकार करती हैं? तो उन्होंने योग की व्याख्या किस प्रकार करी है? जै एक तो उनको वो ऐसा व्याधि या ऐसा रोग लग रहा है, ऐसी चीज है जो उन्होंने कभी ना देखी ना सुनी, और उसकी उनकी तुलना उन्होंने करी क्या, वो कड़वी ककड़ी के समान करी है। वो ऐसी ककड़ी जो हमारे मुंह में आ जाए हमारे टेस्ट को खराब कर देती है। उसी तरीके से उनका जीवन बड़ा अच्छा चल रहा था श्री कृष्ण के साथ, लेकिन इस योग के संदेश ने उनके मुंह में पूरी कड़वाहट, उनके जीवन में कड़वाहट भर दी। क्योंकि जैसे हम खाना खाते समय जब हम खीरा खा रहे हैं, ककड़ी खा रहे हैं, एकदम से कड़वी ककड़ी आ जाए तो हम कैसे खराब सा लगता है, उसी तरीके से जो गोपियों ने भी बोला कि हमारे जीवन में सब कुछ अच्छा था, हम श्री कृष्ण के प्रेम में थे, हमें लग रहा था वो वापस आएंगे, सब कुछ ठीक था, लेकिन ये योग का संदेश हमारे मुंह में उस कड़वी ककड़ी के समान है, हमारे जीवन में वो योग का संदेश उसी तरीके से है। देखिए क्या है, श्री कृष्ण ने उद्धव के माध्यम से गोपियों को जो यो, जोग या योग का संदेश भिजवाया था, उस योग के संदेश को गोपियां पसंद नहीं करती। उन्होंने योग को ऐसी बीमारी बताया जिसका नाम सुनते ही उन्हें ऐसा लगा जैसे कड़वी ककड़ी मुंह में चली गई हो। इसलिए उन्होंने कहा कि हे उद्धव, तुम इस योग को उन्हीं को सौंप देना जिनका मन चक्री के समान चंचल है। तो अब योग का संदेश उन्हें तो समझ में नहीं आया, मगर अब योग का संदेश लाए हो तो किसी को तो देना पड़ेगा। तो वो उन्होंने क्या बोला उद्धव से कि तुम उन लोगों को जाके सौंपो जिनका मन चक्री के समान चंचल है। अब चक्री आप जानते हो ना, जो हमेशा घूमती रहती है, हवा में चला दो तो ऐसे घूमती रहती है ना, तो वो एक जगह स्थिर नहीं रहती। तो आपको ये योग का संदेश उनको देना है जिनका मन चंचल है, कभी इस चीज पे, कभी उस चीज पे, कभी उस चीज पे, तो उनको जाके दे दीजिए तो उनका मन एकाग्र हो जाएगा। हमारा तो एकाग्र है ऑलरेडी ना, क्योंकि हमारा मन सिर्फ कहाँ लगा है, श्री कृष्ण पर लगा है। तो यहाँ पर उनको दीजिए जिनके मन एकाग्र नहीं है, जिनके मन चंचल है, तो उनको आप ये संदेश दीजिए जाके। प्रश्न संख्या 10 है, अब गुरु ग्रंथ पढ़ाएं पंक्ति का आश्रय स्पष्ट कीजिए। अब श्री कृष्ण जो हैं वो चले गए मथुरा, वहां बन गए राजा और उनको आ गई बहुत बुद्धि। तो यहाँ पर गुरु ग्रंथ बढ़ाए का मतलब है कि अब वो राजा बन के बहुत ही ज्यादा बुद्धिमान हो गए हैं। कौन? श्री कृष्ण। प्रस्तुत काव्य पंक्ति का आश्रय है कि उद्धव तो पहले से ही बुद्धिमान एवं चतुर थे, पर अब वे उन्होंने अपने गुरु श्री कृष्ण से राजनीति पढ़ ग्रंथ भी पढ़ लिया है। मतलब पहले से तो आप चतुर थे ही थे, अब ऊपर से आप उनके सानिध्य में आकर और भी ज्यादा चतुर हो चुके हैं। प्रश्न संख्या 11 है, सूरदास ने मधुकर शब्द का प्रयोग किसके लिए किया है? तो यहाँ पर मधुकर शब्द क्या है, एक्चुअली यहाँ पे उद्धव और गोपियों के बीच में बात हो रही होती है, तभी वहां पर एक भंवरा उड़कर आ जाता है, ठीक है ना, तो वहीं से भ्रमर गीत का आरंभ होता है। अब भ्रमर गीत का प्रारंभ क्यों होता है? अब गोपियों और उद्धव के बीच कुछ शिष्टाचार था कि मतलब थोड़ा सा होता है ना, शिष्टाचार होता है, हम किसी से डायरेक्टली कोई बात नहीं कह सकते। तो यहाँ पर गोपियां उद्धव को जितनी बात भी बोल रही थी वो भंवरे को टारगेट करके बोल रही थी। जैसे अब देखिए किसी का झगड़ा होता है, मान लीजिए तीन रूम रूम में तीन लोग बैठे हैं, आपका और किसी का झगड़ा हो गया, तो अब आप उससे बात नहीं करोगे, डायरेक्टली थर्ड पर्सन से बात करोगे ताकि वो जो सेकंड पर्सन है वो सुन ले, ठीक है ना। तो ये बात होती। तो यहाँ पर उद्धव गोपियां जो है वो सारी बातें जो है भ्रमर यानी भंवरे से कह रही थी ताकि उद्धव उन बातों को अपने आप सुन ले, क्योंकि उनका शिष्टाचार था कि वो उद्धव से डायरेक्ट उस चीज को बोल नहीं सकती थी। तो देखिए क्या है, सूरदास ने मधुकर शब्द का प्रयोग उद्धव के लिए किया है। मधुकर शब्द का शाब्दिक अर्थ होता है भ्रमर अथवा भंवरा।
गोपियों ने व्यंग रूप में उद्धव को मधुकर कहकर संबोधित किया है, क्योंकि उद्धव श्री कृष्ण का ज्ञान रूपी संदेश लेकर आए हैं। तो अब आपको समझ में आया, क्योंकि वहां पे भंवरा आया था तो इसलिए वहां से भ्रमर गीत शुरू हो गया था। अब यहाँ पर जो है चीजें अगर उन्होंने बोले तो भाई मधुकर का जो शाब्दिक अर्थ होता तो भंवरा होता है, लेकिन यहाँ पर जब ये गीत सुनाए जा रहे थे तो वो डायरेक्टली कोई बात नहीं कहकर मधुकर को टारगेट करके कह रही थी, लेकिन एक्चुअल में वो मधुकर किसको बोल रही थी? उद्धव को, क्योंकि वो श्री कृष्ण का संदेश लेकर आए थे, वो उनके काम की चीज़ नहीं थी। तो इसलिए उन्होंने यहाँ पर सिर्फ व्यंग तौर पे किसी को जैसे हम ताना मारते हैं या तंज करते हैं, तो वो ये चीज़ उन्होंने करी थी। प्रश्न संख्या बारह है, गोपियों को ऐसा क्यों लगता है कि श्री कृष्ण की बुद्धि अब और ज्यादा बढ़ गई है? क्यों ऐसा उनको लगा? गोपियां श्री कृष्ण को अपना सब कुछ मानकर उन पर विश्वास करती थी, क्योंकि उन्होंने अपना दिल दिया था, उनसे प्यार करती थी। तो अब इस कंडीशन में जिसको हम प्यार करते हैं उसे हम अपना सब कुछ मान बैठते हैं, तो वही गोपियों के साथ हुआ। उन्हें स्वप्न में भी आभास नहीं था कि श्री कृष्ण उनके साथ प्रेम के स्थान पर योग का संदेश भेजेंगे, इसलिए उन्हें लगता है कि श्री कृष्ण पहले से ही बहुत चतुर थे, लेकिन अब उन्होंने राजनीति ग्रंथ भी पढ़ लिया है, जिनके कारण उनकी बुद्धि और अधिक बढ़ गई है। तो एक तो भाई उनसे प्रेम करती थी तो पहले से तो बहुत ही ज्यादा बुद्धिमान वो थे ही थे, ये सब मानती है, लेकिन अब चूंकि वो गए वहां के राजा बन गए, राजनीति पढ़ ली, तो अब वो और ज्यादा बुद्धिमान हो गए, इसीलिए प्रेम की जगह उन्होंने योग का संदेश भेज दिया है। प्रश्न संख्या तेरह है, गोपियों का मन किसने चलते समय चुरा लिया था, अब वे क्या चाहती हैं? तो किसने चुराया था? श्री कृष्ण ने चुराया था जब वो मथुरा जा रहे थे। हम्म गोपियों का मन मथुरा जाते समय श्री कृष्ण ने चुरा लिया था। अब वे चाहती हैं कि श्री कृष्ण उन्हें उनका मन वापस लौटा दे, क्योंकि वो अपने साथ ले गए। अब उनका मन जब उनके पास नहीं है तो वो किसी काम में उनका मन लग ही नहीं रहा है, तो अब वो चाहती हैं कि श्री कृष्ण उनके मन को लौटा दे, ताकि उन्हें विरह की व्यथा यानी कि वेदना और दुख ना सहनी पड़े। तो जो दूर रहने की जो तकलीफ है वो उन्हें ना सहनी पड़े, क्योंकि मन तो किसके? श्री कृष्ण के पास है, श्री कृष्ण मथुरा में है, तो मतलब हमारा मन लौटा दोगे तो जो हमें तकलीफ हो रही है वो हमें नहीं होगी। गोपियां कहती हैं कि श्री कृष्ण यदि हमारा मन हमें आकर लौटा देंगे तो हम इसे वेदना को सहन कर लेंगे, अर्थात वो हमारा मन अगर हमें दे देंगे तो जो हमें ये तकलीफ हो रही है हम उस तकलीफ को बहुत ही खुशी के साथ सह लेंगे। अब हमारा मन नहीं है तो हम इसको कैसे सहें, तो हमारे मन को आप वापस कर दीजिए।
नेक्स्ट है प्रश्न संख्या चौदह। गोपियों ने योग संदेश सुनकर श्री सुनकर कृष्ण पर अनेक आरोप लगाए और आशंकाएं व्यक्त की। आपके अनुसार श्री कृष्ण ने योग संदेश क्यों भिजवाया होगा? अब गोपियां तो श्री कृष्ण को चाहती थी, मगर श्री कृष्ण जो है कारणवश वहां पे फंस जाते हैं। अब आपको ये बताना है कि श्री कृष्ण ने आखिर योग संदेश दिया क्यों होगा, ये आपको बताना है। वो चाहते तो वो आ जाते हैं, मिल जाते गोपियों से, उनको थोड़ी तसल्ली हो जाती, लेकिन उन्होंने योग संदेश क्यों भेजाया? तो देखिए क्या है, गोपियों ने जब उद्धव द्वारा कृष्ण के योग संदेश को सुना तो कृष्ण को उल्हाना देने लगी, मतलब दोषी देने लगी, दोष बताने लगी। मेरे अनुसार कृष्ण नहीं चाहते थे कि गोपियां दिन रात श्री कृष्ण को याद करके विरह व्यथा को सहन करें एवं अपने शरीर को कष्ट दें। इसीलिए श्री कृष्ण ने उद्धव के द्वारा गोपियों के निर्गुण ब्रह्म की उपासना करने के लिए शुष्क ज्ञान अथवा योग का संदेश भेजा होगा। तो अब क्या है, उन्हें अच्छे से पता था कि भाई ब्रज में जो गोपियां हैं वो मुझसे बहुत प्यार करती। अब उनको ये लग रहा है कि मैं तो यहाँ आ गया, अब वो सभी तड़प रही हैं, तो अब उनके दुख का निवारण करना चाहिए और मैं यहाँ से जा नहीं सकता क्योंकि मैं ये राज्य नहीं छोड़ सकता, अब मेरी कंडीशन ऐसी है। तो अब उन्हें लग रहा था कि अब हमें उनकी तकलीफ को दूर करना चाहिए क्योंकि मैं नहीं जाऊंगा तो उनकी तकलीफ बढ़ेगी। तो उन्होंने कहा अब हम ऐसा करते हैं, कुछ ऐसा उपाय निकालते हैं जिससे मैं ना भी जाऊं और उनकी तकलीफ भी कम हो जाए। तो उन्होंने क्या किया, उद्धव के द्वारा योग का संदेश दिखाया, बताया कि अर्थात आप ऐसे निर्गुण ब्रह्म की उपासना कीजिए जिससे आपका मन मेरे ऊपर से हटेगा और उनकी साधना में लगेगा, तो इस कारण आपकी जो विरह वेदना है वो कम हो जाएगी। तो हमारे हिसाब से उन्होंने इसी कारण से इस योग संदेश को भिजवाया होगा। प्रश्न संख्या पंद्रह है, सूरदास के भ्रमर गीत का उद्देश्य स्पष्ट कीजिए। अब ये जो इन्होंने भ्रमर गीत हमारे सामने प्रस्तुत किया है, जिसके चार पद हमारे सामने प्रस्तुत है, आखिर इसके माध्यम से वो हमें बताना क्या चाहते हैं। भ्रमर गीत के अंतर्गत गोपियां प्रेम में निमग्न भक्ति की प्रतीक हैं, जो मनुष्य रूप में साकार भगवान कृष्ण के प्रति पूरी तरह समर्पित है। तो अब इसका मतलब ये समझिए कि गोपियां, अब श्री कृष्ण जो हैं एक ईश्वर हैं, विष्णु भगवान हैं, जिनका जो मनुष्य अवतार है वो पृथ्वी पर हुआ श्री कृष्ण के रूप में। अब श्री कृष्ण की प्रेम और भक्ति में डूबी हुई कौन थी? गोपियां थी। सूरदास ने उद्धव को निर्गुण शक्ति पर गोपियों की सगुण भक्ति की विजय को प्रतिबिंब करने के लिए निर्गुण भक्ति की अपेक्षा सगुण भक्ति को श्रेष्ठ बताने के लिए भ्रमर गीत की रचना करी। अब यहाँ समझिए, सूरदास ने उद्धव की निर्गुण भक्ति, अब उद्धव की जो है वो निर्गुण भक्ति, मतलब यहाँ पर सगुण और निर्गुण का मतलब ये समझिए, जहां पर हम किसी एक स्वरूप को प्यार करते हैं, ठीक है, जैसे श्री कृष्ण एक स्वरूप है, तो है, और एक होता है जिसमें स्वरूप नहीं होता, किसी ईश्वर का आकार नहीं होता, बस हम उसे जानते हैं इसलिए हम प्यार करते हैं। तो यहाँ पर उद्धव की निर्गुण भक्ति पर गोपियों की सगुण भक्ति। अब निर्गुण भक्ति क्या है? वो योग संदेश, जहां पर जो हम पूजा कर रहे हैं उसका कोई स्वरूप नहीं है, जबकि ये जो गोपियां हैं उनका सगुण है, सगुण अर्थात आकार है। ईश्वर का जो उनके लिए उनकी भक्ति का स्वरूप है श्री कृष्ण, उसने एक आकार है, एक रूप है, सब कुछ दिया है। तो यहीं पर यहाँ बताने के लिए कि निर्गुण पर सगुण भक्ति ई के प्रतिबिंब को दर्शाने के लिए यहाँ सूरदास जी ने इन पर भ्रमर गीत का निर्माण किया था। प्रश्न संख्या सोलह, सूरदास की काव्य भाषा की दो प्रमुख विशेषताएं बताइए। अब उन्होंने जो ये काव्य की रचना करी इसकी हमें दो प्रमुख विशेषताएं बतानी है। सूरदास की काव्य भाषा की प्रमुख विशेषताएं निम्न प्रकार हैं। अब उन्होंने क्या, उन, वो जो है ना, वो वात्सल्य और श्रृंगार के बहुत ही अप्रतिम कवि रहे हैं सूरदास जी। श्री कृष्ण जी के ही बारे में लिखा, उनके बाल रूप के बारे में उन्होंने वात्सल्य रस का इस्तेमाल किया, जबकि जब वो यंग हो गए तो उन्होंने श्रृंगार रस के माध्यम से उनके प्रेम को व्यक्त किया है। तो क्या है, उनका काव्य सरल, सरस और गीतात्मक है, यानी कि उन्होंने जो किया वो बहुत ही सरल भाषा में है, सरस है यानी कि हमें बहुत अच्छे से समझ में आता है, और गेय पद्धति में है यानी कि उसको हम गीत बनाकर गा सकते हैं। उनके काव्य में ब्रजभाषा का निखरा हुआ तथा सुंदर रूप उपस्थित है। चूंकि वो श्री कृष्ण की जन्मभूमि ब्रज में रहे हैं, तो ये मतलब जन्मभूमि कह रहे हैं, मतलब उनकी कर्मभूमि जो ब्रज रही वहां पर वो रहे हैं, तो इसलिए उनमें ब्रज भाषा का ज़्यादा स्वरूप देखने को मिलता है। उनके काव्य में वियोग श्रृंगार रस की प्रधानता है। तो यहाँ पर अभी जो हमारे सामने जो ये आया है, जो स्वरूप प्रस्तुत हुआ है, इसमें वियोग श्रृंगार रस है, क्योंकि गोपियां और श्री कृष्ण में जो है वो दूरियां हैं, इसलिए यहाँ पर वियोग श्रृंगार। वैसे अगर उनका संपूर्ण काव्य देखें तो उसमें वात्सल्य रस भी है, संयोग श्रृंगार भी है और वियोग श्रृंगार भी है, सब कुछ है उसमें। तो लेकिन इन जो पद हमारे सामने हमारे इस चैप्टर में आए हैं, इसमें वियोग वियोग श्रृंगार रस की प्रधानता है। उनके काव्य की रचना पद छंद में हुई है, तो यहाँ पर पद है ना हमारे पास दिए गए हैं, तो ये पद छंद में किया गया है। अब आते हैं प्रश्न संख्या सत्रह। हमरे हरिहारिल की लकड़ी पद में करऊ ककड़ी का उपमान किसके लिए प्रयुक्त हुआ है और क्यों? तो यहाँ पे हमरे हरिहारिल की लकड़ी ये उपमान श्री कृष्ण के लिए इस्तेमाल हुआ है, और करऊ ककड़ी जो है वो जोग संदेश के लिए इस्तेमाल किया गया है उपमान। प्रस्तुत पद में कवि ने करऊ ककड़ी उपमान का प्रयोग योग साधना के लिए किया है, क्योंकि गोपियां कृष्ण के अत्यधिक प्रेम करती हैं और उनकी भक्ति में पूर्णतः तल्लीन है। साथ ही कृष्ण ही उनके लिए मुक्ति का एकमात्र साधन है, इसीलिए उन्हें योग साधना का मार्ग कड़वी ककड़ी की तरह प्रतीत हो रहा है। तो आपको समझ में आया कि करऊ ककड़ी किस किसके लिए उपमान के रूप में इस्तेमाल किया गया है।
प्रश्न संख्या 18 है, राजधर्म तो यह है सूर जो प्रजा न जान ही सताही, पंक्ति में गोपियों ने कौन सी आकांक्षा निहित करी है? तो यहाँ क्या कह रहे हैं कि राजा का तो धर्म ये होता है, राजधर्म तो यह ही, अर्थात गोपियां क्या कह रही हैं कि राजा का तो ये धर्म होता है जो प्रजा जाहि न सताही, यानी किसी भी प्रकार से प्रजा को कोई भी कष्ट जो है प्राप्त ना हो, ये राजा का धर्म है। लेकिन यहाँ तो क्या राजा है, राजा की वजह से ही प्रजा दुखित है, अर्थात जो है गोपियां बहुत दुखित हो रही हैं वो उनके ना आने से। प्रस्तुत पंक्तियों में गोपियां कृष्ण को राजधर्म का स्मरण कराते हुए कहती हैं कि प्रजा को सताना या उन पर अत्याचार करना राजधर्म नहीं है। इस उक्ति के पीछे उनकी आकांक्षा निहित है कि कृष्ण स्वर्ग गोपियों से मिलने के लिए उनके पास आए, अर्थात स्वयं जो है वो गोपियों से मिलने के लिए आए, ना कि किसी को भेजे। तो यहाँ पर कहने, कहने का तात्पर्य क्या है कि आपको किसी को भेजना नहीं है, आपको स्वयं यहाँ आना चाहिए, क्योंकि आपकी वजह से आपकी प्रजा जो है वो सताई जा रही है और उनकी विरह व्यथा को दूर करें। आप खुद आइए और हम इतनी तकलीफ में हैं, इसे हमसे दूर करिए। प्रश्न संख्या 19 है, सूरदास किस भक्ति मार्ग के समर्थक है, प्रमाणित कीजिए। तो कौन सी भक्ति मार्ग है? अब सूरदास जी जो है उनका पूरा जो सूरसागर है, सूर लहरी है, जितना भी आप उनका ग्रंथ पढ़ेंगे उसमें श्री कृष्ण की उपासना में ज़्यादा महत्व दिया गया है। तो यहाँ पर वो जो क्या कहते हैं हमारे सूरदास जी हैं, उन्होंने अपनी भक्ति और प्रेम के लिए एक आकार को चुना है। वो आकार क्या है? वो है श्री कृष्ण का आकार। तो इसे हम क्या बोलेंगे? सगुण भक्ति मार्ग के कवि हैं। हम्म जैसे सूरदास सगुण भक्ति के उपासक थे। उन्होंने उद्धव धारा योग साधना के मार्ग अपनाने के माध्यम से निर्गुण भक्ति पर कटाक्ष किया है, क्योंकि वो ये नहीं कहते कि अब निर्गुण भक्ति क्या होती है। अब जैसे अब कबीर जी को ले लो, अब कबीर जी की जो भक्ति है वो निर्गुण भक्ति है। कैसे है निर्गुण भक्ति? क्योंकि वो सभी धर्मों में आस्था रख रहे हैं और सभी से अच्छी चीज ले रहे हैं, तो उन्होंने अपनी भक्ति के लिए किसी आकार को नहीं चुना। जैसे मीर, मीरा, मीरा जी हैं, मीरा जी की भी सगुण भक्ति है। क्यों? क्योंकि उन्होंने अपनी भक्ति के लिए किसको चुना है? श्री कृष्ण को चुना है। तो उनकी भक्ति के लिए एक आकार है। लेकिन एक भक्ति ऐसी होती है जिसमें हम किसी आकार को नहीं लेते, यानी किसी के स्वरूप में हम नहीं लेते हैं, तो इसलिए जो है वो क्या हो जाता है, वो निर्गुण भक्ति हो जाती है। अब चूंकि निर्गुण भक्ति में हमारे सूरदास किसी भी तरह का विश्वास नहीं रखते हैं, इसलिए उन्होंने यहाँ पर योग संदेश को एक निर्गुण भक्ति के रूप में कटाक्ष करते हुए, क्योंकि वो अपनी भक्ति को ज़्यादा उत्तम देते हैं। तो इसीलिए उन्होंने यहाँ पर सगुण भक्ति के माध्यम से निर्गुण भक्ति पर कटाक्ष किया है। सगुण भक्ति को हारिल की लकड़ी और निर्गुण भक्ति को कड़वी ककड़ी के रूप में प्रस्तुत करके सगुण भक्ति श्रेष्ठ सिद्ध करने का प्रयास किया है कि सगुण भक्ति जो है वो श्रेष्ठ होती है, वो ये वो साबित करना चाहते हैं। प्रश्न संख्या 20 है, प्रस्तुत पदों के आधार पर गोपियों की विशेषताएं लिखिए। अब गोपियां कैसी हैं, वो बात को बड़े अच्छे से बोल रही हैं, जो है प्रेमिका हैं, है ना, और साथ ही साथ वो सरल हैं, सब हैं, ये सारी चीजें हमने यहाँ पर देखी हैं। तो देखिए कैसे लिखेंगे इसको। प्रस्तुत पदों में सूरदास ने गोपियों के चरित्र की निर्भीकता, यानी कि वो डरती नहीं है, सारी बात को कहती हैं। वाक पटुता, यानी कि बात को इतना घुमा फिराकर इतने बढ़िया तरीके से प्रस्तुत करती हैं, उदाहरण दे दे के। फिर निश्चल प्रेमिका, यानी कि वो सिर्फ और सिर्फ अपने प्रेमी से मतलब रखती हैं, उनके प्रेम में किसी प्रकार का कोई स्वार्थ नहीं है। नारी सुलभ लज्जा, नारी सुलभ लज्जा है, इसीलिए वो सारी बातें किसके, भ्रमर के माध्यम से बोल रही हैं, जबकि उद्धव से वो डायरेक्ट कह सकती हैं, उद्धव सामने है, लेकिन वो टारगेट किसको बना रही हैं, वो भ्रमर यानी भौरे को बनाकर बोल रही हैं, यानी कि नारी की जो लज्जा है वो हमें वहां दिखाई देती है। चंचलता है, क्योंकि वो चंचलता दिखा रही हैं, वो अपनी बात को पूरा निष्पक्ष रूप से सामने रख रही हैं और वो चंचल है, यहाँ पर वो निर्भीकता के साथ प्रकट कर रही हैं। विशेषताओं को उद्घाटित किया है। अपने चरित्र की इन्हीं विशेषताओं के कारण उद्धव को योग साधना का संदेश देने पर उनकी साधना पद्धति को तुच्छ सिद्ध कर देती है। तो इस वाकपटुता के कारण जो है, जो उद्धव है उनको वो गलत साबित कर देती है कि नहीं, आप जो चीज लेकर आए हैं वो गलत है और हमारा प्रेम ही सबसे उच्च है। प्रश्न संख्या 21 है, बुद्धि की चतुराई प्रेम में बाधक है। सूरदास के पद के आधार पर इस कथन की विवेचना कीजिए। बुद्धि की चतुराई प्रेम में बाधक है, यानी कि जहां हम प्रेम में, जहां हम किसी से प्रेम करते हैं, हम प्यार करते हैं, तो वहां हम सही, गलत, अच्छा, बुरा, ये सब चीजें जहां ले आते हैं वहां प्रेम गड़बड़ हो जाता है, वहां प्रेम ज्यादा लंबा टिक नहीं पाता, क्योंकि वहां अविश्वास आ जाता है। तो इसीलिए यहाँ पर बुद्धि की चतुराई जो है हमेशा प्रेम में बाधक बनती है। तो देखिए इसको कैसे हमें इसमें समझाया गया। भ्रमर गीत के प्रस्तुत पदों में सूरदास ने प्रेम में बुद्धि की चतुराई को गोपियों के तर्कों द्वारा व्यर्थ कर दिया। अब यहाँ बुद्धि की चतुराई क्या थी? श्री कृष्ण ने बुद्धि की चतुराई दिखाई कि उद्धव के माध्यम से योग का संदेश भेजा, मगर यहाँ प्रेम क्या था? वो था गोपियों की, गोपियों का प्रेम था, जो उन्होंने अपनी वाक पटुता और उदाहरणों के माध्यम से योग को बिल्कुल तुच्छ साबित कर दिया।
गोपियां उद्धव से कहती हैं कि प्रेम अनुभूति का विषय है, उसमें सरलता, निश्चलता और सर, सर्वस्व समर्पण की आवश्यकता होती है। यानी कि जब हम किसी से प्यार करते हैं तो हम अपना सब कुछ उसको दे देते हैं और उस पर पूरी तरीके से विश्वास करते हैं। तर्क शक्ति के आधार पर प्रेम नहीं किया जा सकता। जहां पर हम किसी चीज के तर्कों पर करें कि नहीं ये हम ऐसा क्यों कर रहे हैं, हम तुमसे प्यार क्यों करें, आखिर हमें क्या फायदा है, तो जहां हम तर्क ले आते हैं ना वहां प्रेम नहीं हो सकता। इसीलिए गोपियां कृष्ण से उनका मन वापस करने के लिए कहती हैं, अतः बुद्धि की चतुराई प्रेम में बाधक है। प्रश्न संख्या 22 है, उद्धव गोपियों की मनोदशा क्यों नहीं समझ सके? क्योंकि वो जितना गोपियां श्री कृष्ण को प्रेम प्रेम करती हैं उतना तो उद्धव कर ही नहीं पाए, और वो तो प्रेम मार्ग के क्या कहते हैं ज्ञान मार्ग ही हैं, वहां प्रेम मार्ग का उन्होंने दर्शन ही नहीं किया, तो वो कैसे जो है गोपियों की तकलीफ को समझ पाएंगे। उद्धव प्रेम मार्ग के स्थान पर ज्ञान मार्ग को महत्व देते हैं, यानी कि वो प्रेम में नहीं जानते, वो बुद्धि यानी तर्क के आधार पर और ज्ञान क्या सही है वो उस हिसाब से वो चलते हैं, जिस कारण गोपियों के आदर्श प्रेम को समझने का प्रयास करते हैं। इस अनभिज्ञता और दर्प के कारण वो गोपियों की मनोदशा को नहीं समझ सकते, क्योंकि वो ज्ञान के आधार पर, फैक्ट्स के आधार पर चीज़ों को समझ रहे हैं, लेकिन प्रेम तो दिल की बात होती है, वहाँ पे फैक्ट्स थोड़ी ना चलते हैं, तो इसलिए वो गोपियों की दशा को नहीं समझ पा रहे हैं। प्रश्न संख्या 23 है, गोपियों ने ने कृष्ण भक्ति का महत्व बताने के लिए किन प्रतीकों का प्रयोग किया है? तो उन्होंने कई प्रतीक दिए हैं। यहाँ पर प्रेम बताने के लिए उन्होंने हारिल की लकड़ी बताई है श्री कृष्ण को, उन्होंने गुड़ बताया है प्रेम को, और साथ ही साथ उन्होंने जो है वो प्रेम की नदी बताई है, जो ना प्रेम की नदी में ना जो पैर न डूबे हो बोरियो। तो ये कई उदाहरण उन्होंने देकर यहाँ श्री कृष्ण के प्रेम को प्रस्तुत किया है। देखिए, गोपियों ने कृष्ण भक्ति का महत्व बताने के लिए प्रेम नदी, गुड़, हारी की लकड़ी आदि प्रतीकों का प्रयोग किया है, जिनके माध्यम से वे स्पष्ट करना चाहते हैं कि कृष्ण भक्ति ही इन सांसारिक भव बाधा में मुक्ति का एकमात्र साधन है। ये जो संसार है ये भवसागर के समान है। अगर हम इससे उभरना चाहते हैं तो सिर्फ कृष्ण की भक्ति ही ऐसी है जिससे हम इस संसार से में जीवित रह सकते हैं और इसे पार कर सकते हैं। तो ये सभी उपमान उन्होंने यहाँ प्रस्तुत किए हैं श्री कृष्ण की भक्ति के लिए। प्रश्न संख्या 24 है, श्री कृष्ण को प्रेम नदी कहने से कवि का क्या आश्रय है? अब कवि उन्हें प्रेम की नदी क्यों कह रहे हैं? श्री कृष्ण को प्रेम की नदी कहने से कवि का आश्रय है कि कृष्ण रूपी प्रेम नदी अर्थात कृष्ण भक्ति में जो व्यक्ति नहीं डूबा उसका जीवन व्यर्थ है।
वह व्यक्ति प्रेम, सरसता और आनंद की अनुभूति से वंचित रह गया। कृष्ण भक्ति की इस नदी में उतरकर मनुष्य सार्थक होता है। अब देखिए हमारे जो कवि हैं सूरदास जी, वो क्या है, वो श्री कृष्ण के अनन्य भक्त हैं। अब उन्होंने अपनी भक्ति को व्यक्त करने के लिए यहाँ गोपियों को माध्यम बनाया। यहाँ पदों में उन्होंने ये चीज यहाँ पर बताने की कोशिश करी कि आप अगर इस संसार में जीवित रहना चाहते हैं तो आपको श्री कृष्ण की भक्ति में डूबना पड़ेगा। जब आप यहाँ डूबोगे इस भक्ति में, तभी आप इस संसार से उद्धार हो सकता है। तो इस बात को व्यक्त करने के लिए उन्होंने नदी बताया, नदी का रूप, प्रेम रूपी नदी का रूप बताया है श्री कृष्ण को। तो उनका सानिध्य ही हमें जो है क्या है, इस संसार से उद्धार दिला सकता है। प्रश्न संख्या 25 है, उद्धव तुम हो अति बड़ भागी। पद के आधार पर स्पष्ट कीजिए कि गोपियां स्वयं को उद्धव से किस प्रकार से अलग मानती हैं। उद्धव तुम तो हो अति बड़ भागी, तो यहाँ पर गोपियां उद्धव से व्यंग मतलब तंज कर रही हैं। व्यंग करने का तात्पर्य क्या है, आप किसी को जो है ताने मारते हो वो, तो यहाँ पर क्या बोल रहे हैं, उद्धव तुम तो बड़े भाग्यशाली हो। अब यहाँ भाग्यशाली कहने का तात्पर्य क्या है कि हम तो श्री कृष्ण के प्यार में डूब गए उनके साथ रहकर, और तुम उनका सानिध्य पाकर उनकी प्रेम रूपी नदी में नहीं डूबे, अर्थात तुम बड़े भाग्यशाली हो, हमारा भाग्यशाली रहे क्योंकि हम तो डूब गए, तुम बच गए। हम्म तो देखिए क्या है, प्रस्तुत पद में गोपियां उद्धव की तुलना जलमग्न तेल में भरी मटकी, जो एक तेल की भरी जो मटकी होती है जिसमें तेल रहता है, अगर उसे हम पानी में डुबो दें तो देखो वो कभी गीली नहीं होती। तो उसी तरह उन्होंने उद्धव को क्या बोला कि आप तो तेल भरी गगरी के समान हो, जो आप श्री कृष्ण के प्रेम में के साथ रहे मगर आपको उनको एक बूंद भी टच नहीं कर पाई। कमल के पत्तों से, अब कमल के पत्ते, अब कमल के पत्ते आपने अगर कभी देखे हो तो उसमें पानी की एक बूंद भी नहीं ठहरती, आएगी तो वो एकदम ढनक के निकल जाती है, एकदम से गीला भी नहीं होता। तो यहाँ पर कमल के पत्ता कौन है, उद्धव है, और जो पानी की बूंद है वो श्री कृष्ण का प्रेम है। वो आपके पास आया तो मगर आप उसमें डूब ही नहीं पाए, वो आपको गीला तक नहीं कर पाया। स्वयं की तुलना गुड़ से चिपकी हुई चींटी से करी है और खुद को क्या बोला है, वो बताया है चींटी, जैसे चींटी गुड़ में चिपक जाती है और उसी में मर जाती है, उसी प्रकार हम कैसे हैं, हम श्री कृष्ण के प्रेम में डूबे हैं और उसी में हम अपने जान भी दे देंगे। जिसके द्वारा ये स्पष्ट करना चाहती हैं कि एक और वह कृष्ण भक्ति में अपना सर्वस्व न्यौछावर करने के लिए तत्पर हैं, वहीं वे कृष्ण भक्ति की महिमा से, वे का मतलब है उद्धव, उद्धव श्री कृष्ण की भक्ति की महिमा से अनभिज्ञ है, वो उसके बारे में बिल्कुल जानकार नहीं है। इसी आधार पर वे स्वयं को उद्धव से अलग मानती हैं। तो कैसे मान रही हैं, क्योंकि वो जो उद्धव हैं वो उनके प्रेम से बिल्कुल अछूते रहे, जबकि यहाँ तो श्री जो गोपियां हैं वो पूरी तरह से डूब ही गई और अपनी जान भी देने को तैयार है। तो इन दो कुछ उदाहरणों के जरिए उन्होंने यहाँ अपने आप को उद्धव से अलग बताया है।
तो इस प्रश्न के माध्यम से यहाँ हमारा ये पूरा अध्याय खत्म हुआ। तो इस तरीके से आपने देखा कि कितने तरह तरह के प्रश्न, काव्य खंड में बहुत सारे प्रश्न बन सकते हैं, हर पंक्ति पे प्रश्न बन सकते हैं। तो बहुत ध्यान से हर पंक्तियों को समझिएगा ताकि उसके पीछे कवि क्या कहना चाह रहा है, उस पंक्ति का अर्थ क्या है, गोपियां क्या कहना चाह रही हैं, उद्धव क्या कहने। तो यहाँ हर पंक्ति के साथ चार माध्यम बन रहे हैं, तो उन सभी माध्यमों को समझने की कोशिश करिएगा क्योंकि प्रश्न किसी भी चीज़ उस पर पूछा जा सकता है। तो हमने काफ़ी हद तक आपको समझाने की कोशिश करी है, लेकिन अध्याय अगर आप अच्छे से समझोगे तो सब कुछ आप इजीली आराम से कर लोगे। तो ये रहा आज का। अब जल्द ही नेक्स्ट चैप्टर के साथ मिलेंगे। नेक्स्ट हमारा जो पद रहेंगे उनमें हम आपसे मिलते हैं। Thank you for watching, bye bye.